Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू वाला चिकन की करी। बहुत ही टेस्टी लगती है आलू वाली चिकन की करी, बच्चे तो बहुत ही पसंद से खाते हैं। देखिए मैं बना के रखी हूँ, दिखाती हूँ मैं आपको। देखिए चिकन का पीस बहुत ही अच्छे से पका है और ग्रेवी देख के कितनी टेम्पटिंग लग रही है कि नहीं, मैं खा के बताती हूँ। सुपर है। और ये आलू मुझे तो बहुत ही पसंद आती है, ये आलू वाली चिकन बहुत ही टेस्टी लगती है। हमारे घर में तो फेवरेट है, बच्चे बड़े सब बहुत ही प्यार से खाते हैं। चले बनाते हैं, लेट्स गो। सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर आठ बड़े चम्मच तेल लेंगे। मैं थोड़ा तेल ज़्यादा ले रही हूँ, आप ज़्यादा थोड़ा कम भी ले सकते हैं। इसके अंदर मैं मीडियम साइज़ के पाँच ऑनियंस डाल रही हूँ काट के, क्योंकि इसमें कोई मसाला वसाला नहीं पीसेंगे। मैं आपको बताती हूँ आपको आगे चल के। इसे गोल्डन ब्राउन होने देना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा। पाँच मिनट में ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। देखिए इस तरह से। इसके अंदर डालेंगे हम लोग तीन मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए। मैंने बोला ना कुछ नहीं पीसेंगे हम लोग। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच Haldi powder, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच Gama masala powder. एकदम सिंपल वे में और बहुत ही टेस्टी बनती है गाइस, और झटपट बन जाती है। रोज़ रोज़ मसाला वसाला खाना भी ठीक नहीं है और हम लोग पीसते टाइम लग जाता है बहुत ज़्यादा। इस तरह सिंपल से बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छे लगेगा आपको। फिर ये है दो लौंग, दो इलायची, दो सरसों, <laughs> दो सब दो दो चीज़ें करके मैंने पीस के डाल दिया है, बस इतना ही है।
सभी खड़े मसाले दो दो करके ले लीजिए, आपको जो जो पसंद है।
तो पूरा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। कुछ ज़्यादा मसाला नहीं है। आप चाहे तो ये मसाला पीसना नहीं चाहते तो आप इमाम दस्ते में कूट के भी डाल सकते हैं। इसके अंदर मैंने थोड़ा अदरक और लहसुन भी डाल दिया है, आधा इंच का अदरक का टुकड़ा और छः सात लहसुन की कलियाँ भी डाल दिया। उसको डाल के ढककर उसको पाँच मिनट तक गलने दीजिएगा। जैसे पाँच मिनट तक गलने देंगे। जैसे आपको पसंद भी नहीं, अगर गरम मसाला नहीं डालना है तो छोड़ दीजिए, अदरक लहसुन कूट के डाल दीजिए। मैं तो कूट के डालती हूँ, लेकिन आज मैंने पीस दिया है, मैं तो कूट के डालती। एकदम सिंपल वे में एक बार मैं ज़रूर बताऊंगी जो मेरी मम्मी बनाती है। बस टमाटर गल गए हमारे।
इसके अंदर डालूँगी मैं डेढ़ किलो चिकन। देखिए डेढ़ किलो चिकन है, छोटे छोटे पीसेस में कटे हुए। मैं तो प्रेफरेंस करती हूँ थोड़े छोटे पीसेस ही इसमें, क्योंकि बच्चे भी खाते थोड़ा अच्छा लगता भी है करके। सबकी अपनी अपनी मर्ज़ी है, आप चाहे तो बड़े पीसेस भी कर सकते हैं। थोड़ा बिरयानी उरियानी या फिर कोई चिकन कढ़ाई वैसा टाइप रहे तो <laughs> बड़ा पीसेस करवाती हूँ। इसको डालने के बाद ये दही है, दो चम्मच गर्म की बनी हुई दही है, इसको डाल लीजिए। इससे क्या चिकन के पीस टूटेंगे नहीं और ग्रेवी भी हमारी काफ़ी अच्छी थिक बन के तैयार होती है। खड़े मसाले में कुछ नहीं है जी, सब दो दो चीज़ ले लीजिए, जो भी दालचीनी है, जो जो सब दो दो छोटे छोटे चीज़ थोड़ा थोड़ा ले लीजिए, बस ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसी का फ्लेवर इसका बहुत ही अच्छा आता है। इसको अच्छे से मिक्स करके इसको पाँच मिनट हम लोग ढककर पकाएंगे। ढक दीजिएगा। पाँच मिनट में देखिए इसने दही ने अपना दही और टमाटर ये सब प्याज ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया है। इसी के पानी में इसको पकाएंगे तो इतना टेस्टी आता है, आप मानेंगे नहीं। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए इस तरह से। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखिएगा। आप इसी तरह का कड़ची यूज़ कीजिएगा ताकि चिकन टूटेगा नहीं। नॉर्मल कड़ची यूज़ करेंगे तो चिकन के अंदर जाता है, टूट जाता है। और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, मैं ग्रेवी सुंदर दिखने के लिए डाल रही हूँ। ये कोई तीखा उखा नहीं रहता, आपको नहीं पसंद है तो आप मत डालिए, नॉर्मल मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। आप चाहे तो मिर्चियाँ भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। देखिए इसको मिलाते मिलाते पाँच मिनट हो गया है। तेल देखिए ऊपर आ गया है, मतलब अच्छे से ग्रेवी पक रहा है। इस तरह से फ्राई होना चाहिए। चिकन जब फ्राई होगा तभी तो टेस्ट आएगा। हम लोग तुरंत पानी डाल देंगे तो टेस्ट नहीं आता है, उबला हुआ आलू खाने जैसे हो जाएगा। इस तरह से फ्राई कीजिएगा, धीमी आंच में थोड़ा पेशेंस से बनाइए, बड़ा टेस्टी बनता है। इसके अंदर डाल रही हूँ मैं चार मीडियम साइज़ के आलू कटे हुए, छील लीजिए, धो लीजिए अच्छे से, फिर डाल दीजिए। बच्चों को तो बहुत ही फेवरेट रहता है जी। अगर हम बच्चे अगर चिकन नहीं खाते तो भी उस बहाने आलू खा लेंगे। आलू के अंदर पूरा चिकन का टेस्ट आ जाता है, जिससे इतना टेस्टी लगता है। हमारे यहाँ तो मैं बनाती रहती हूँ, जब भी चिकन बनाऊँ मैं आलू डालूँगी, क्योंकि बच्चों को बहुत ही फेवरेट है। देखिए पाँच मिनट बाद ये भी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जा रहा है। धीमी आंच पे फ्राई करते रहिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसको आप रोटी, नान, राइस किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही औसम जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कब बना दिया आपने। आपको अगर मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। कैसे बना आपसे भी आलू वाले चिकन की रेसिपी। इसमें डाल रही हूँ मैं लगभग तीन ग्लास पानी, ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, तीन ग्लास पानी डाल रही हूँ। सेमी ग्रेवी रख रही हूँ मैं, क्योंकि आलू पकने तक ही डाल रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा पसंद है ग्रेवी तो थोड़ा आधा ग्लास ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा।
फिर इसके ऊपर ढक कर हमें 10 मिनट तक तो पकाना है, तब तक आलू गल ना जाए। 10 मिनट बाद मैं निकाल रही हूँ। देखिए मस्त पक गया कि नहीं, देखती हूँ आलू में। यस, आलू पक गए हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। पहले से आलू मत डाल दीजिएगा, जब जब मैं बताई हूँ तभी डालनी, तो चिकन को आलू बहुत जल्दी पक जाता है। और अंडे वाला चिकन भी बनाते हैं हम लोग, पालक वाला भी, सब मैं शेयर करूँगी आप लोग के साथ। लेकिन आपको जो चाहिए चिकन किस तरह का बनना है मेरे रेसिपी, आप मुझे बताइएगा, मैं ज़रूर बताऊँगी आपको। ये एक पैकेट में <laughs> चिकन पाउडर मसाला डाल रही हूँ, मतलब दो चम्मच होगा लगभग, कोई भी ब्रांड का डाल लीजिए। डाल के बस इसको बस ग्रेवी थिक होने तक पकाना है। रेडी हो गया टेस्टी टेस्टी आलू वाली चिकन की रेसिपी। Thanks for watching.